हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PLC learning point पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे मित्सुबिशी पीएलसी के q series PLC के बारे में। जो बेसिकली q series के पीएलसी होते हैं उन्हें modular plc के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये जो पीएलसी होते हैं इन पीएलसी में सारे मॉड्यूल अलग अलग होते हैं, मतलब input, output, power supply, CPU सबके अलग अलग मॉड्यूल होते हैं और वो इस तरह की एक रेक पर जाकर टाइट हो जाते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए इन पीएलसी को modular plc भी कहा जाता है, ठीक है। तो देखिए पीएलसी के जो सबसे पीछे वाला हिस्सा होता है जिस पर सारे मॉड्यूल टाइट होते हैं उसको हम बोलते हैं रेक। उस रेक पर सबसे पहले पावर सप्लाई टाइट होता है, ठीक है। तो ये जो लाल कलर का आपको दिखाई देगा ये होता है पावर सप्लाई और उसके बाद में होता है सीपीयू, ठीक है। फिर इंटरफेस मॉड्यूल होते हैं जैसे इथरनेट मॉड्यूल वगैरह, उसके बाद input module, output module, analog input module, analog output module, function module में सर्वो के मॉड्यूल आ जाते हैं, कम्युनिकेशन प्रोसेसर आ जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग मॉड्यूल को एक रेक पर कनेक्ट करने के बाद जो पूरा पीएलसी बनता है उन पीएलसी को modular plc बोलते हैं। मित्सुबिशी में modular PLC q series के पीएलसी होते हैं, ठीक है। तो चलिए अब देख लेते हैं इनकी थोड़ी सी डिटेल। सबसे पहले हम बात करेंगे पीएलसी के सीपीयू के बारे में। सीपीयू का मतलब होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। देखिए बेसिक मॉडल क्यू सीपीयू होते हैं, प्रोसेस सीपीयू होते हैं, मोशन सीपीयू होते हैं, हाई परफॉर्मेंस मॉडल सीपीयू होते हैं। सीपीयू कुल मिलाकर इस तरह से दिखाई देते हैं और इसमें देखिए यहाँ पर लिखा रहता है Q two six U D P V C P U, ठीक है। तो ये सीपीयू एक मॉडल है और अलग अलग टाइप के जो मॉडल होते हैं उनका अलग अलग स्पेसिफिकेशन होता है। यहाँ पर देखिए Q zero zero J C P U जो होता है ये एट के स्टेप्स टू फिफ्टी सिक्स पॉइंट इसमें number of input and output होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से सारी यहाँ पर डिटेल दी गई है। वन ज़ीरो टू फोर पॉइंट के भी सीपीयू होते हैं और फोर ज़ीरो नाइन सिक्स पॉइंट के भी सीपीयू होते हैं, ठीक है ना। जबकि एफ एक्स सीरीज़ के कॉम्पैक्ट पीएलसी में इतने ज़्यादा आईओएस के पॉइंट नहीं मिलते थे, ठीक है। तो सबसे बड़ा एडवांटेज q series की जो पीएलसी होती है, जो modular plc होते हैं, उसमें number of input and output की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। कॉम्पैक्ट पीएलसी क्या होता है, modular plc क्या होता है और इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस होता है, इसका एक डिटेल वीडियो में बना चुका हूँ। यहाँ पर देखिए Q two six U D P V C P U, ठीक है। तो ये एक सीपीयू का मॉडल है और इसमें देखिए mode, run, error, user, battery alarm, boot, SD card, इस तरह से सारा ये इंडिकेशन दिए हुए हैं। यदि रन मोड में है तो यहाँ पर रन की इंडिकेशन ऑन होगी और कोई एरर है तो यहाँ पर एरर का इंडिकेशन शो होगा। कोई बैटरी अलार्म है तो बैटरी का भी अलार्म यहाँ पर शो होता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर सीपीयू इस तरह से दिखाई देते हैं। यहाँ पर ये देखिए एक और सीपीयू का अलग मॉडल है, और CPU इसमें पावर सप्लाई के बाद में लगते हैं। आगे देखते हैं इसके बारे में। पावर सप्लाई, पावर सप्लाई देखिए इस तरह से दिखाई देते हैं। इस पर ऊपर एक मेल सेक लिखा हुआ रहता है और क्यू सिक्स वन पी या फिर क्यू सिक्स टू पी या फोर पी या थ्री पी अलग अलग मॉडल के हिसाब से यहाँ पर नंबर लिखा हुआ होता है और उस नंबर के नीचे यहाँ पर इसका वोल्टेज भी लिखा हुआ रहता है, ठीक है। तो देखिए क्यू सिक्स वन पी जो पावर सप्लाई है ये 100 से 120 वोल्ट एसी इनपुट और 5 volt DC 6 ampere output generate करता है, ठीक है ना। अब देखिए Q six one P A two, ये ए वन था, ये ए टू है, ये 200 से 240 वोल्ट एसी के लिए, ठीक है। तो इसी तरह से क्यू सिक्स थ्री पी चौबीस वोल्ट डीसी इनपुट के लिए है। Q six three P model इस तरह से दिखाई देता है। क्यू सिक्स फोर पी सौ से एक सौ बीस वोल्ट या 200 से 240 वोल्ट एसी इनपुट तक भी अपने को मिलता है। जो Q six two P power supply है वो पावर सप्लाई इस तरह से दिखाई देता है और ये 100 से 240 वोल्ट एसी पर ऑपरेट होता है। आउटपुट ये पाँच वोल्ट डीसी देता है या फिर 24 वोल्ट डीसी देता है, ठीक है ना। क्यू सिक्स वन एस पी ये स्लिम टाइप का एक पावर सप्लाई होता है, 100 से 240 वोल्ट एसी इनपुट देता है। और क्यू सिक्स फोर आर पी ये 100 से 120 वोल्ट या फिर 200 से 240 वोल्ट दोनों मॉडल में अपने को मिल जाता है। Q six three R P चौबीस वोल्ट डी सी में इनपुट में हमें मिलता है, ठीक है। तो जो मित्सुबिशी पी एल सी में पावर सप्लाई होते हैं वो इस तरह से दिखाई देते हैं। आगे देख लेते हैं इसके बारे में। modular PLC में इनपुट मॉड्यूल जो होते हैं वो इस तरह से दिखाई देते हैं। इसमें देखिए 0 1 2 से लेके 9 तक है, उसके बाद ए बी सी डी से लेके एफ तक है। इनपुट मॉड्यूल में क्यू सिक्स वन जीरो जो मॉड्यूल होता है वो 100 से 120 वोल्ट एसी पर ऑपरेट होता है और जो 100 से 240 वोल्ट एसी पॉजिटिव कॉमन पर होता है वो क्यू एक्स ट्वेंटी एट मॉडल होता है, ठीक है। 24 वोल्ट डीसी पॉजिटिव कॉमन के लिए Q X forty, Q X forty S one और 5 और 12 volt DC positive negative common के लिए क्यू एक्स सेवेंटी, सेवेंटी वन और सेवेंटी टू, ठीक है। सिक्सटीन पॉइंट, थर्टी टू पॉइंट और सिक्सटी फोर पॉइंट। चौबीस वोल्ट डीसी नेगेटिव कॉमन के लिए Q X eighty, Q X eighty one और क्यू एक्स एटी टू। तो ये हो गए पीएलसी के इनपुट मॉड्यूल। अब यदि बात करें आउटपुट मॉड्यूल की तो आउटपुट मॉड्यूल इस तरह से दिखाई देते हैं। इसमें देखिए seven point, eight point, sixteen, thirty two और सिक्सटी फोर पॉइंट के आउटपुट मॉड्यूल हमें मिल जाते हैं, ठीक है। इसमें रिले बेस आउटपुट भी मिलता है, देखिए चौबीस वोल्ट डीसी, दो सौ चालीस वोल्ट एसी आउटपुट मिलता है। ट्रायक बेस भी है 100 से 240 वोल्ट एसी में Q Y twenty two zero point six ampere ये करंट ड्रॉ करता है। ट्रांजिस्टर सिंक टाइप का भी इसमें एक आउटपुट मॉड्यूल है जो कि 12 से 24 वोल्ट डीसी पर ऑपरेट होता है। ट्रांजिस्टर सिंक एंड सोर्स दोनों में 12 से 24 वोल्ट डीसी पर ऑपरेट होने वाला क्यू वाई सिक्सटी एट ए एक मॉड्यूल है। और ट्रांजिस्टर बेस में 5 से 12 वोल्ट डीसी सिंक में भी देखिए Q Y seventy sixty M A milli ampere point, ठीक है ना। एक आउटपुट मॉड्यूल ट्रांजिस्टर बेस 12 से 24 volt DC source type output देता है, ठीक। इसमें क्यू वाई एट जीरो और Q Y eight one P है, ठीक है। एक 16 पॉइंट का है और एक 32 पॉइंट का है। तो आउटपुट मॉड्यूल पीएलसी में इस तरह से दिखाई देते हैं।
आगे देख लेते हैं, देखिए ईथरनेट मॉड्यूल। ईथरनेट मॉड्यूल इस तरह से दिखाई देते हैं, ठीक है ना। आ, इसमें एक ईथरनेट पोर्ट होता है, इसके थ्रू हम कोई कम्युनिकेशन करा सकते हैं, जैसे HMI के साथ करा सकते हैं या VFD के साथ करा सकते हैं। कुल मिलाकर जो ईथरनेट मॉड्यूल होता है उसमें एक ईथरनेट पोर्ट होता है जिसके थ्रू हम कम्युनिकेशन करा सकते हैं, ठीक है ना। देखिए intelligent communication module Q D five one, Q D five one R twenty four, ये मॉड्यूल भी कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाता था, लेकिन अब ये मॉडल डिसकंटिन्यूड हो चुका है, ठीक है ना। ये है CC link module Q J six one C L one two. CC link में यहाँ पर एक फाइबर ऑप्टिक केबल लग जाती है और उससे हम सर्वो ड्राइव को कंट्रोल कर सकते हैं। सो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो मित्सुबिशी के मॉड्यूलर टाइप PLC के बारे में। इसमें सारे मॉड्यूल अलग-अलग आते हैं या हमको जिस मॉड्यूल की रिक्वायरमेंट होती है उस तरह का मॉड्यूल हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। यदि हमारे पास सर्वो नहीं है तो हम ये वाला मॉड्यूल यूज़ नहीं करेंगे, हमें इथरनेट की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आईओस की ज़रूरत है, तो हम सिर्फ आईओ के मॉड्यूल ही उसमें यूज़ करेंगे। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।